Hello guys, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों अगर आप अपने Free Fire को जब भी ओपन करते हैं तो इस तरीके से डेली के डेली आपके में 97 MB का अपडेट आ जा रहा है और जैसे ही आप अपडेट कर लेते होंगे ऐसे ही आपके में अगले दिन फिर से अपडेट आ जाता होगा। तो इस वीडियो को आपको लास्ट तक देख लेना है, चाहे आपका कोई सा भी Mobile रहे, realme, Samsung, Oppo, ये सभी में प्रॉब्लम आ रहा है और बाकी tecno का Mobile हो गया, infinix हो गया, इन सभी में भी प्रॉब्लम आता है। मुझे बहुत सारा कमेंट आते रहता है। तो daily update से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम होगा बस वीडियो को लास्ट तक देख लेना है, आपका भी problem solve हो जाएगा। मैं सभी का सेटिंग आपको कैसे ढूंढना है उसके बारे में आपको बता दूंगा। और गाइस आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो प्लीज यार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि Free Fire में daily 97 MB का अपडेट अभी क्यों आ रहा है। दोस्तों Free Fire में अभी OB33 update आया नहीं है, इसी कारण से जब OB33 update यहाँ इंडिया में आया नहीं तो इन गेम अपडेट दिया गया था, वो था लगभग 22 MB के आसपास था। और उसके बाद अभी अभी एक और मेंटेनेंस अपडेट लाया गया जिसमें कुछ MB का और अपडेट लाया गया था। तो इस तरीके से सभी अपडेट को मिला करके 97 MB के आसपास का हुआ है। और जो ओप्पो का Mobile हो गया, realme हो गया या फिर tecno और Samsung मेन Mobile है जिसमें daily update का प्रॉब्लम सबसे ज्यादा आ रहा है। तो ये सभी Mobile क्या करता है, अपने आप को मतलब फास्ट रखने के लिए डेटा को डेली के डेली वो क्लियर करते रहता है। तो उसी बीच में हम लोग को जो अपडेट किए रहते हैं वो सब डेटा भी डिलीट हो जाता है, जिसके बाद हम लोग हर रोज ओपन करते हैं अपने Free Fire को, फिर से हम लोग को 97 MB का अपडेट करना पड़ता है। पहले भी हमको ये अपडेट करना पड़ता था लेकिन वो दो चार MB का अपडेट रहता था तो पता ही नहीं चलता था, लेकिन अभी OB update के कारण एक बड़ा अपडेट आ गया है जिसके कारण से 97 MB तक का आने लगा है डेली के डेली। और प्ले स्टोर में है भी नहीं तो डायरेक्ट एप्लीकेशन में जुड़ नहीं पा रहा है, समझ लीजिए। तो इसको आपको ढूंढना कैसे है, अगर आपके Mobile में ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है गाइस तो आपको सबसे पहले अपने Mobile के सेटिंग में जाना है। मेन सेटिंग में जा करके आप ढूंढ सकते हैं, या फिर सबसे अच्छा तरीका आपको अपने Mobile में, जैसे Samsung की Mobile में क्लीनर एप्लीकेशन रहता है, बैटरी एंड डिवाइस केयर नाम से रहता है, वो सेटिंग के अंदर जाओगे बैटरी एंड डिवाइस केयर नाम से आ जाता है और भी बहुत सारे नाम से आता है, मैं स्क्रीनशॉट आपको दिखा दे रहा हूँ। तो ये सभी नाम से आता है, सेटिंग में आप ढूंढ सकते हैं। और ऐसे ही tecno के Mobile में सिक्योरिटी एप्लीकेशन आता है, जैसे रेडमी के Mobile में मैं आपको दिखा रहा हूँ। रेडमी के Mobile में यहाँ पर देखिए होम स्क्रीन में यहाँ पर सिक्योरिटी एप्लीकेशन आपको दिखाई दे रहा है। ऐसे ही आपके में क्लीनर एप्लीकेशन, सिक्योरिटी एप्लीकेशन होगा। अगर किसी भी Mobile में प्रॉब्लम आ रहा है तो यहीं से आपका problem solve होगा, ठीक है। तो जैसे आपके में क्लीनर एप्लीकेशन या फिर सिक्योरिटी एप्लीकेशन होगा तो उसमें आपको सेटिंग का जो ऑप्शन रहेगा, जैसे रेडमी में देख लीजिए राइट हैंड साइड ऊपर में आपको सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा है, इसमें हम लोग को क्लिक कर लेना है। ऐसे ही सेटिंग में जाएंगे, उसके बाद क्लीनर का मेरे में ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो ऐसे ही आपके में भी क्लीनर का ऑप्शन रहेगा। नाम अलग अलग हो सकता है और सेटिंग कहीं कहीं अलग हो सकता है, क्योंकि सभी Mobile के इंटरफेस थोड़ा थोड़ा अलग रहता है, लेकिन इस सेटिंग को आपको ढूंढना ही पड़ेगा। उसके बाद क्लीनर पे हम आ जाएंगे तो यहाँ पर जैसे रेडमी में ये प्रॉब्लम नहीं आता क्योंकि इसमें ऑटोमेटिक क्लियर करने का कोई भी ऑप्शन नहीं रहता है। यहाँ पर देख लीजिए सेकंड नंबर का रिमाइंड टू क्लीन करके लिखा हुआ है और रिमाइंड टू क्लीन इसको मैं ऑन करके रखा हुआ हूँ। तो मेरे में जब भी कोई ऐसा डाटा इकट्ठा हो जाएगा जो ऑप्शनल रहेगा तो ये मुझे रिमाइंड करेगा। ट्रेस लिमिट 100 एमबी मतलब 100 एमबी को जब भी क्रॉस करेगा तो ये मुझे रिमाइंड कर देगा और रिमाइंड का शेड्यूल है एवरी डे, मतलब हर रोज ये मुझे रिमाइंड करेगा। और चाहूँ तो मैं उसको क्लियर कर सकता हूँ या फिर चाहूँ तो उसको मैं नोटिफिकेशन ओपन करके उसको यहाँ पर से हटा सकता हूँ। लेकिन ये Samsung, tecno, infinix या फिर realme के Mobile में ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन रहता है। अगर वो सेटिंग आपका ऑन रहेगा तो आपको रिमाइंड नहीं करेगा, वो आपको पता भी नहीं चलेगा। डायरेक्टली रात को 12 बजे आपका सॉफ्टवेयर चेक करेगा, मतलब एप्लीकेशन चेक करेगा। अगर 100 एमबी या फिर 200 एमबी जितना भी सेट होगा उससे ज्यादा अगर ट्रेस जमा हो गया है तो ऑटोमेटिक उसको क्लियर कर देगा और सुबह आप अपना free fire open करोगे तो वहां पर अपडेट का ऑप्शन आ जाएगा और इस तरीके से आपको डेली डेली अपडेट करना पड़ता है। तो ऐसे ही आपको Mobile में क्लीनर का कोई भी सेटिंग ढूंढना पड़ेगा और उसके अंदर ऑटो डिलीट का कोई भी ऑप्शन होगा या फिर ऑटो क्लीनर कोई भी ऑप्शन होगा उसको आपको ऑफ करना पड़ेगा। जैसे Samsung का मुझे पता है, Samsung के अंदर बैटरी एंड डिवाइस केयर के अंदर आप स्टोरेज बूस्टर के ऑप्शन पे जाओगे तो वहां पर ऑटो डिलीट अननेसेसरी डाटा करके एक ऑप्शन रहता है, उसको अगर हम लोग ऑन कर देते हैं तो daily update का प्रॉब्लम आता है और अगर हम लोग उसको ऑफ रखते हैं तब उसमें भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। और अगर आपके में कोई एप्लीकेशन नहीं मिलता है तो हो सकता है मेन सेटिंग के अंदर होगा, जैसे Samsung में भी मेन सेटिंग में रहता है, तो जैसे सेटिंग में होगा सेटिंग आप ओपन कर लीजिए। उसके बाद आपके में सर्च वाला होगा ऑप्शन, हर एक Mobile में सर्च का ऑप्शन रहता है। यहाँ पर आप ऑटो लिख करके सर्च कर सकते हो। इस तरीके से सर्च करो, ऑटो से रिलेटेड जितना सेटिंग है वो सब आपके सामने आ जाएगा। तो उसमें से आप देख सकते हो यार कि आपके में कोई ऑटो क्लीनर तो नहीं है या फिर auto delete unnecessary data Samsung में ढूंढना है तो ऐसे आप आसानी से ढूंढ सकते हो, या फिर क्लीनर करके लिख सकते हो। मैं क्लीन करके लिखूंगा तो हो सकता है मेरे में कुछ आएगा, मैं देख लेता हूँ एक बार। क्लीन लिखा तो देख लीजिए क्लीनर करके आ गया और उसके बाद इसको ओपन किया तो यहाँ पर ये ओपन हो गया ऑटोमेटिकली। तो ऐसे ही आपको सर्च कर लेना है अपने Mobile में। देखो यार ढूंढना तो आप ही को पड़ेगा क्योंकि हर एक Mobile का इंटरफेस अलग होता है, मैं सबका नहीं बता पाऊंगा। तो देखो मेरे में क्लीनर आया और फिर से सेटिंग पे ओपन किया तो मैं वहीं पर पहुंच गया जहां का सेटिंग आप सभी को दिखाया हुआ था। तो दोस्तों बस इतना सा सेटिंग आप सभी को ढूंढना है और जहां पर भी ऑटो डिलीट का कोई भी सेटिंग मिलेगा उसको ऑफ कर देंगे तो कभी भी आपके में डेली के daily update नहीं आएगा। सो I hope दोस्तों वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल होगा। अगर वीडियो पसंद आया यार तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए गाइज अब मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए सभी को बाय बाय।